तो गाइस आज की वीडियो काफ़ी अमेजिंग होने वाली है। तो 16 मोड जो है कंपनी तो बताती है, लेकिन आज हम पूरे जो है 16 मोड इसके गिनेंगे कि 16 मोड इसके टोटल है या नहीं। लाइट तो इन इंडिकेटर की काफ़ी ब्राइट है, लेकिन अभी हम जो है इसका क्वालिटी टेस्ट भी करेंगे। तो दिन में भी इसकी लाइट काफ़ी ब्राइट है और मैंने ऐसे इंडिकेटर भी देखे हैं कि जो दिन में जो है बिल्कुल दिखना ही बंद हो जाते हैं। हे गाइस, आज की वीडियो रहने वाली है ELTRON turbo के KTM style indicators के ऊपर। साथ ही में गाइस हम इसमें जो है इंस्टॉल करेंगे ये मल्टी मोड flasher जो कि 16 मोड में आता है। तो चलिए गाइस सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अनबॉक्सिंग मैं आपको दिखा देता हूँ। सो गाइस ये मेरे पास जो है कुछ दो डिब्बे हैं, तो इसको मैं खोलता हूँ। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह से हमें जो है ये चारों इंडिकेटर देखने को मिलते हैं। सो गाइस यहाँ पे मैं क्वालिटी आपको चेकआउट करवाता हूँ। तो गाइस ये जो है काफ़ी अच्छी क्वालिटी के इंडिकेटर्स हैं और आप देख सकते हो ये रबर जो है ये काफ़ी ज़्यादा मोड़ने पर भी ये टूटती नहीं है। सो ये जो है एक थोड़ा सा क्वालिटी वाला प्रोडक्ट मेरे को लग रहा है और काफ़ी चीप प्राइस में। अभी आप प्राइस पूछोगे तो गाइस अभी के लिए 358 इसका प्राइस चल रहा है अमेज़न पे जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। सो अमेज़न का प्राइस जो है अप डाउन होता रहता है। अभी के लिए 358 में जो है आपको जो है ये चारों इंडिकेटर्स मिल जाएंगे। सो गाइस अगर आपको ये बाय करना रहेगा तो link डिस्क्रिप्शन में रहेगा, आप वहाँ से जाके इनको जो है बाय कर सकते हो। तो गाइस अभी की बात करते हैं ये जो है मल्टी मोड flasher की। तो गाइस इसमें 16 मोड आते हैं जैसे कि आपको पता है, और ये भी गाइस मेरे को काफ़ी अच्छा लग रहा है अभी। बाकी इसको चला के देखते हैं। और इसका प्राइस अभी के लिए 198 है। बाकी अमेज़न का प्राइस आपको पता है थोड़ा बहुत जो है अप डाउन होता रहता है। तो चलिए गाइस अभी जो है इसको इंस्टॉल करते हैं अपनी बाइक में। इससे पहले मैं आपको जो है इसकी लाइट जो है वो चेकआउट करवाता हूँ। सो गाइस आप देख सकते हो लाइट इसकी काफ़ी ब्राइट है। बाकी हम धूप में जाके भी जो है इसको टेस्ट करेंगे। तो चलिए गाइस इन चारों इंडिकेटर को जो है इंस्टॉल करते हैं अपनी बाइक में। और अगर आप इस काम को खुद नहीं करना चाहते तो आप किसी मैकेनिक की मदद भी जो है ले सकते हो। सो गाइस चारों इंडिकेटर को मैंने जो है इंस्टॉल कर दिया। अब इसकी वायरिंग करते हैं। सो गाइस वायरिंग में कुछ ज़्यादा नहीं है, बस जैसे स्टॉक वाले जो इंडिकेटर आते हैं वैसे इसकी वायरिंग होगी। बाकी गाइस अभी जो है हम इसमें जो है ये 16 मोड वाला जो flasher है इसको इंस्टॉल करेंगे। सो गाइस इसको जो है इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो 4 वायर है टोटल। ये जो येलो कलर की वायर है ये दोनों जो है पॉजिटिव साइड में लग जाएगी इंडिकेटर के, दोनों एक लेफ्ट के पॉजिटिव में एक राइट के पॉजिटिव में। बाकी ये जो ब्लैक कलर की वायर है ये नेगेटिव में लग जाएगी और ये जो रेड कलर की वायर है ये पॉजिटिव में लगेगी। लेकिन उसके लिए जो है इसको ऑन ऑफ करने के लिए मैं एक बटन का यूज़ करूंगा जो कि कुछ इस तरह का है। लेकिन प्रॉपर इसकी मैं वायरिंग कर लेता हूं, then उसके बाद इसको जो है आपको चेकआउट करवाता हूँ। तो इस वायरिंग मैंने प्रॉपर कर लिया, अभी इसको चेक करते हैं। आप देख सकते हो जैसे मैं बटन को ऑन कर रहा हूँ तो ये जो है इसका flasher अभी चल रहा है। तो अभी बटन को मैं यहाँ पर लगा देता हूँ कुछ इस तरह से।
सो गाइस आप देख सकते हो इससे हजार्ड हमारा चल रहा है, आप देख सकते हो। तो अभी गाइस इसमें जो है 16 मोड होते हैं, कंपनी क्लेम करती है कि 16 मोड होते हैं, लेकिन इसको जो है हम 1 बाय 1 टेस्ट करेंगे कि 16 मोड इसमें होते हैं नहीं। तो गाइस ये नॉर्मल ब्लिंकिंग है, ये फर्स्ट हो गया, अभी करते हैं काउंटिंग। सो ये सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया, ये फोर्थ हो गया, ये फिफ्थ हो गया, ये सिक्स्थ हो गया, ये सेवन्थ हो गया, ये एट्थ हो गया, ये नाइन्थ हो गया, और ये हमारा 10 हो गया, और ये 11, और ये 12, और ये 13, और ये 14, और ये 15, और ये 16, और ये गए 17 में जो है ये पुराना वाला जो नॉर्मल वाला फ्लैशिंग है वो आ गया। तो टोटल इसमें जो है 16 मोड है। तो चलिए अभी धूप में भी इसको टेस्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हो प्रॉपर धूप है, फिर भी इसकी जो लाइट है वो प्रॉपर जो है दिखाई दे रही है। और मैंने काफ़ी सारे ऐसे LEDs indicator देखे हैं, रात में तो वो अच्छे चलते हैं, लेकिन दिन में उनकी जो लाइट है इतनी फीकी हो जाती है कि सामने वाले बंदे को पता ही नहीं चलता कि इंडिकेटर ऑन है। सो उस मामले में ये वाले जो इंडिकेटर है ये काफ़ी बेस्ट है। बाकी गाइस क्वालिटी वाइज और लुक वाइज ये काफ़ी अच्छे लगे मेरे को। अगर आपको ये बाय करने रहेंगे तो link इन दोनों का जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इंडिकेटर्स और 16 mode flasher ये दोनों का जो link है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से आके इसको जो है बाय कर सकते हो। सो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका।